हे दोस्तों नमस्कार, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का आपके अपने चैनल trand wala tech के एक नए वीडियो के अंदर। आज की वीडियो के अंदर हम देखने वाले हैं Upstox के अंदर अगर आपने कोई शेयर होल्डिंग में रखा हुआ है तो उसको कैसे सेल करेंगे, स्टेप बाय स्टेप देखेंगे। तो पूरी वीडियो को अगर आप देखेंगे तो आप लोग सीख जाएंगे कैसे आप लोगों को पोर्टफोलियो के share sell करना होता है। तो अगर लास्ट में अगर वीडियो पसंद आ जाए तो लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो ये देखिए Upstox के अंदर मैंने लॉगिन करके रखा हुआ है, मेरा अकाउंट Upstox के अंदर है एंड पोर्टफोलियो के अंदर मैंने यहाँ पे एक शेयर भी बाई किया था, दस क्वांटिटी यहाँ पे आइडिया का शेयर मेरे पास है, जिसमें देखिए मेरे को लॉस भी हुआ है लगभग दस परसेंट का। तो मैं इसको बेचना चाहता हूँ, तो कैसे बेचूंगा? सिंपल है, काफ़ी आसान है। आप लोगों को सिर्फ उस शेयर के ऊपर क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद आप लोग नीचे देख पाते हैं यहाँ पे सारा कुछ डिटेल आ जाता है, आपने कितने में ख़रीदा था, कितना क्वांटिटी आपके पास है, अभी कितना रेट चल रहा है, कितने परसेंट का आपको लॉस हुआ है, पीएनएल कितना आपका है, ये सारी चीज़ें आप यहाँ पे देख सकते हैं। तो सेल करने के लिए देखिए बेसिकली सेल के ऑप्शन पे हमको क्लिक करना होता है। क्लिक करने के बाद देख लीजिए यहाँ पे एक्सचेंज चुनता है, आप लोगों को चुनना होता है कि आप लोग एनएससी में बेचना चाहते हैं या फिर बीएसई में बेचना चाहते हैं। कोई भी प्रॉब्लम नहीं है, दोनों में से किसी को भी सेलेक्ट कर सकते हैं। लेकिन जनरली होता क्या है, एनएससी के अंदर, नेशनल स्टॉक एक्सचेंज के अंदर वॉल्यूम ज़्यादा होती है। वॉल्यूम ज़्यादा होने के कारण शेयर हमारा बिकने के चांस ज़्यादा रहते हैं, जल्दी बिकने के चांस ज़्यादा रहते हैं। ठीक है, तो हम एनएससी ही सेलेक्ट करेंगे। एंड नेक्स्ट पेज पे देखिए यहाँ पे आ चुका है कुछ और डिटेल। पहला सबसे दिखाई दे रहा है हमको क्वांटिटी, तो जितना भी आपके पास शेयर है अगर सब बेचना चाहते हैं तो पूरा नंबर यहाँ पे डाल सकते हैं। अगर कुछ कम बेचना चाहते हैं तो यहाँ पे आप सभी लोग उसको एडिट भी कर सकते हैं। मैं तो यहाँ पे पूरा ही बेचना चाहूँगा तो मैं यहाँ पे दस डाल देता हूँ। इसके बाद देखिए नीचे आपको बगल में ही इसके दिखाई देगा मार्केट। ये मार्केट इसलिए आ रहा है क्योंकि हमने यहाँ पे मार्केट प्राइस सेलेक्ट किया है, बाय डिफ़ॉल्ट ये सेलेक्ट होकर ही आता है। जो भी शेयर आप बेचना चाहते हैं, अगर मार्केट के भाव पे ही बेचना चाहते हैं, यानी मार्केट के अंदर अगर उसका प्राइस सौ रुपये चल रहा है तो सौ रुपये पे ही बेचना चाहते हैं तो मार्केट पे ही सेलेक्ट करेंगे। लेकिन अगर आपको लगता है कि थोड़ा बहुत ऊपर मिल जाए मेरे को तो ज़्यादा अच्छा है, तो आप लोग बगल वाले लिमिट पे क्लिक करेंगे। जैसे ही लिमिट पे क्लिक करेंगे यहाँ पे आप सभी लोग अपने मनचाहा भाव यहाँ पे डाल सकते हैं। अभी मार्केट का भाव चल रहा है आठ रुपये पचहत्तर पैसे आइडिया के शेयर के लिए। अगर मैं चाहूँ तो यहाँ पे आठ रुपये अस्सी पैसे, नौ रुपये, दस रुपये डाल सकता हूँ, लेकिन मेरे को उसका कोई मतलब नहीं लगता। ये वीडियो मैं आपके लिए बना रहा हूँ ताकि आप लोग सीख पाएँ कैसे किसी शेयर को Upstox के अंदर सेल करते हैं। तो मैं मार्केट पे ही रहने देता हूँ। बाकी जो दो ऑप्शन है, stop loss limit, stop loss market, ये सब हमको काम नहीं है। एंड एडिशनल सेटिंग में भी हमको नहीं जाना है। सिंपली हमको रिव्यू सेल ऑर्डर पे क्लिक करना है, जो कि नीचे ऑप्शन दिया गया है, तो इस पर हमको क्लिक करना होगा।
इसके बाद कोई भी ब्राउज़र आप लोग के फ़ोन में जो होगा उसको सेलेक्ट कर लीजिएगा। जनरली ब्राउज़र यहाँ पे क्रोम ही खुलता है, अगर आपके फ़ोन में क्रोम होगा तो उस पर ही Upstox का ये साइट खुलेगा एंड सी डी एस एल के साइट पे यहाँ पे जाएगा ये। तो ये सी डी एल का एक हमारा यहाँ पे साइट खुल चुका है Upstox के लिए। अगर आपके पास यहाँ पे देख लीजिए पिन है, आप लोगों के पास अगर पिन है यहाँ पे तो आप लोग यहाँ पे डाल सकते हैं। सी डी एस एल का पिन है तो आप लोग यहाँ पे डाल देंगे। सिंपली यहाँ पे क्लिक करेंगे continue to C D L, C D S L पे एंड यहाँ पे आप सभी लोग पिन डाल देंगे जो आपके पास पहले से है, तो आपका share sell हो जाएगा। लेकिन अगर आपके पास पिन नहीं है या फिर आप पिन भूल गए हैं तो आप लोगों को देखिए यहाँ पे सबसे पहले तीन स्टेप में यहाँ पे शेयर बेचना होता है। सबसे पहले तो देखिए यहाँ पे जो आप लोगों की बी ओ I D दिखाई दे रही है, इसको कॉपी वाले बटन पे क्लिक करके कॉपी कर लीजिएगा, ठीक है। तो मैं यहाँ पे कॉपी कर लेता हूँ। एंड दूसरा देखिए नीचे दिया गया है generate pin on N S D L, sorry C D S L, मैं बार बार एन एस डी एल क्यों बोल रहा हूँ। तो सी डी एस एल पे हम क्लिक करेंगे एंड ये साइट पे जाएगा। हमको ये जो है नंबर हमने कॉपी किया है इसको पेस्ट करना होगा एंड पैन कार्ड नंबर भी डालना होगा। तो देखिए यहाँ पे हम साइट पे आ गए हैं। तो यहाँ पे सबसे पहले हम उसको पेस्ट कर देते हैं जो नंबर हमने बी ओ वाला कॉपी किया था, तो इसको पेस्ट कर देंगे यहाँ पे। तो ये साइट खुलेगा। यहाँ पे सबसे पहले आप लोगों को अपना बी ओ नंबर डाल के पैन नंबर डालना होता है, तो इसको डाल के हम नेक्स्ट पे क्लिक करते हैं। चलिए, तो यहाँ पे हमने अपना डिटेल डाल लिया है। दोस्तों कई बार ऐसा होता है कि जब आप यहाँ पे बी ओ I D जो आपने कॉपी की थी वो पेस्ट करते हैं तो पेस्ट नहीं होता है। तो इससे अच्छा है कि आप सभी लोग वो नंबर कहीं पे लिख लीजिए या फिर स्क्रीनशॉट मार करके यहाँ पे मैनुअली उसको भर दीजिए। तो मैंने इसको मैनुअली भर दिया है। अब हम करेंगे नेक्स्ट पे क्लिक, तो हमारे मोबाइल फ़ोन के ऊपर आएगा एक ओ टी पी। जो भी ईमेल हमारा रजिस्टर होगा, जो भी मोबाइल नंबर रजिस्टर होगा, उसके ऊपर आएगा ओ टी पी। तो हमको ओ टी पी यहाँ पे डालना होगा। चलिए ओ टी पी डाल देते हैं। ओ टी पी हमारा आ गया है, देखिए seven eight four seven five two. तो हम इसको अब यहाँ पे भर देते हैं। ये मेल हमारे जो है मेल पे भी आया होगा और हमारे फ़ोन नंबर पे भी आया होगा। तो देखिए यहाँ पे जो हमारा टी पिन है उसको यहाँ पे सक्सेसफुली भेज दिया गया है हमारे मोबाइल नंबर पे भी और मेल पे भी। तो चलिए हम हमारा टी पी वहाँ से ले लेते हैं टी पिन एंड अपने शेयर को सेल करते हैं। ये सब करने के बाद हम बैक आ जाते हैं एंड फिर से अपने शेयर को सेल करते हैं, क्योंकि अब हमारे पास पिन भी है तो हम तुरंत इसको सेल कर लेंगे। तो ट्राई अगेन पे हम क्लिक करेंगे एंड फिर से अपने शेयर को जो है यहाँ पे सेल करेंगे हम। तो हमारे पास पिन है, अभी हमने पिन बना लिया, तो हम यहाँ पे continue to C D S L पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे क्लिक करने के बाद अभी हमको यहाँ पे अपना पिन डालना होगा जो भी हमारे मैसेज में आया हो और हमारे मेल में आया हो। एक ही दोनों बेसिकली आए होंगे, दोनों ही साइट के ऊपर, मेल के ऊपर भी और मोबाइल फ़ोन के ऊपर भी। तो यहाँ पे हम उसको डाल देते हैं। चलिए, तो इस साइट पे हम अपना टी पिन वेरीफाई कर लेते हैं। टी पिन हमारे फ़ोन पे आया हुआ है पचपन चौंसठ अड़तालीस करके, तो हम इसको यहाँ पे डाल देते हैं पचपन चौंसठ अड़तालीस। आपकी आंखों के सामने सब कुछ मैं कर रहा हूँ ताकि आप लोगों को एक समझ में आ जाए कि भाई ऐसे ही सेल को, शेयर को सेल करते हैं। फिर हमको एक ओटीपी डालना होता है। ओटीपी देखिए आ चुका है तुरंत फटाफट, तो हम इसको डाल देते हैं ओटीपी को और हमारा सारा काम यहीं पे ख़त्म हो जाता है एंड हमारा जो शेयर है वो यहाँ पे सेल हो जाएगा। तो हमने इसको भी डाल दिया है एंड हमारा जो शेयर है वो यहाँ पे अब सेल हो चुका है। आप लोग देख सकते हैं यहाँ पे टीपिन हमारा अप्रूव हो चुका है। सॉरी, टीपिन अप्रूव होने के बाद शेयर सेल नहीं होता है, यहाँ पे पिन हमारा एक दिन में डालना ही होता है। किसी भी दिन अगर हमको शेयर सेल करना होता है तो टी पिन हमको यहाँ पे डालना ही होता है। अब हम अपना टी पिन यहाँ पे डाल दिया है हमने, तो हम बैक चलेंगे Upstox पे और अपने शेयर को सेल कर देंगे एक क्लिक में, ठीक है। तो टी पिन तो हमने डाल दिया है, इसके बाद अपने होल्डिंग पे चलेंगे हम। बेसिकली बहुत ही सिंपल है। अब अब सारा काम हमारा खत्म हो गया है। शेयर पे क्लिक करेंगे, सेल पे क्लिक करेंगे, एनएससी सेलेक्ट कर लेंगे, मार्केट पे ही रहने देंगे, रिव्यू एंड सेल पे क्लिक करेंगे, डू नॉट शो वाले पे क्लिक कर देंगे, सबमिट ऑर्डर करेंगे एंड हमारा बूम शेयर सेल हो चुका है। देखिए सेल कंप्लीट हो चुका है क्योंकि हमने मार्केट पे ही भेज दिया था। अब अपने पोर्टफोलियो में अगर हम जाके देखेंगे तो जो भी हमारा इन्वेस्टमेंट रहेगा वो जीरो हो जाएगा। बेसिकली इसी तरह से हम अपने शेयर को सेल कर सकते हैं, ठीक है। तो बहुत ही आसान है यहाँ पे शेयर सेल करना, लेकिन पहली बार आपको दिक्कत हो सकती है टिपिन की वजह से। तो मैंने सारा कुछ ही बता दिया, इससे ज़्यादा डिटेल में और कोई नहीं बताएगा। मैंने सब कुछ आपको बता दिया है कैसे आप लोगों को स्टेप बाय स्टेप सेल करना होता है। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया है। अगर आपके पास Upstox के अंदर अभी तक अकाउंट नहीं है तो आप लोग क्रिएट कर सकते हैं, link in the description. Upstox के ऊपर और सारी वीडियो आने वाली है हमारे चैनल के ऊपर, ऑप्शन trading के ऊपर भी वीडियो आएगी, तो इसके लिए चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर से कर लीजिएगा आप सभी लोग। और वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, ठीक है, ताकि हम लोग और भी वीडियो आपके लिए इंटरेस्टिंग वीडियो बना सके और आप लोगों को जो है यहाँ पे शेयर मार्केट के बारे में और काफ़ी चीज़ें बता सके। तो इसके लिए आप लोगों का सपोर्ट चाहिए। इस वीडियो को लाइक ज़रूर से कर दीजिएगा, दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर से कर दीजिएगा। मिलते हैं किसी और वीडियो में दोस्तों, तब तक के लिए थैंक यू, थैंक यू, नमस्कार।